क्या है आज की बात? मेरी बात, आपकी बात, हर किसी की बात। देश, दुनिया, गाँव, देहात, सत्ता, समाज, संस्कृति, मीडिया और सियासत, सबकी बात। न्यूज़ क्लिक का वीकली शो आज की बात मेरे साथ। दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम आज की बात के साथ मैं Urmilesh. क्या सचमुच ये जितनी हमारी जाँच एजेंसियाँ हैं, सीबीआई, ED, इनकम टैक्स, क्या ये Panna Pramukh बनती जा रही हैं भारतीय जनता पार्टी के लिए? क्या सरकार की एजेंसियाँ सरकार की नहीं, भारतीय राष्ट्र राज्य की नहीं, भारतीय जनता पार्टी की बन गई हैं? क्या भारतीय राष्ट्र राज्य और भारत की एक पॉलिटिकल पार्टी जो इस समय सत्ता में है, दोनों एक हो गए हैं? क्या हमने फर्क करना बंद कर दिया है? क्या संवैधानिक संस्थाओं ने राष्ट्र राज्य और सत्ताधारी दल के बीच में कोई विभाजन रेखा नहीं छोड़ी है? यह सवाल दोस्तों मैं केवल नहीं उठा रहा हूँ, यह सवाल इस देश की सबसे बड़ी विपक्षी पार्टी कांग्रेस, जो सबसे पुरानी भी पार्टी है, जिसकी लंबे समय तक एक पत्रकार के तौर पे मैं आलोचना भी करता था जब वो इसी तरह की गलतियाँ करते थे, उस पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष Malikarjun Kharge ने आज कहा कि जिस तरह चुनाव के दरमियान चुनाव का कैंपेन चल रहा है, प्रचार अभियान चल रहा है, और इस अभियान के दौरान लगातार छापेमारी की जा रही है और छापेमारी सिर्फ विपक्षी दलों के नेताओं के खिलाफ की जा रही है। क्या इस देश में आर्थिक से लेकर और आमतौर पे जो आपराधिक चीजें कही जाती हैं, क्या ये सारा कुकर्म, सारा ये कर्म सुकर्म जो भी कह लीजिए, क्या ये केवल विपक्ष के खाते में है? क्या विपक्षी दल के लोग ही केवल अपराधी हैं या अभियुक्त हैं या संदिग्ध हैं या आरोपी हैं, जो भी आप कहिए उनके लिए? छापेमारी के लिए सिर्फ विपक्ष मिल रहा है या वे लोग मिल रहे हैं जो मौजूदा सत्ताधारियों की आलोचना करते हैं, जो उनके कामकाज से असहमति जाहिर करते हैं? यह सवाल इसलिए रिलेवेंट है क्योंकि दोस्तों चुनाव चल रहा है कहां-कहां, Rajasthan में, छत्तीसगढ़ में, मध्य प्रदेश में, मिजोरम और तेलंगाना में भी। तो सबसे अधिक छापेमारी जो हो रही है इन राज्यों में विपक्षी नेताओं के यहां हो रही है। और दोस्तों जब मैं ये बात कह रहा हूं तो उस समय मुख्यमंत्री ashok gehlot के बेटे वैभव गहलोत को 27 अक्टूबर को ED ने बुलाया है, समन दिया है और उनसे पूछताछ होगी। इसके अलावा दोस्तों, प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष डोटासरा साहब, मिस्टर डोटासरा के यहां भी छापेमारी चल रही है, चली है। दूसरे एक ओ पी हुडला साहब हैं, महुआ विधानसभा क्षेत्र से वो विधायक के लिए चुनाव लड़ रहे हैं। पहले BJP में भी थे, बाद में वो कांग्रेस में आ गए, कांग्रेस में आकर के उनको टिकट मिला है और वो चुनाव लड़ रहे हैं। उनके यहां भी छापेमारी हुई है। तो मिस्टर डोटासरा जो प्रदेश की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी आज की तारीख में है, उसके प्रदेश अध्यक्ष हैं, उनके यहां भी छापेमारी। वैभव गहलोत जो मुख्यमंत्री के बेटे हैं, उनको भी कहा गया है कि आप अपीयर हो जाइए, ED के यहाँ छापे आ, आपका संबंध दिया गया है उनको। वैभव गहलोत ने कहा कि उनको जिस मामले में समन दिया गया है वो 10 साल पुराना है। अब सवाल इस बात का है कि 10 साल पुराने मामले में क्या जांच एजेंसी को कोई और दिन नहीं मिला? क्या इसके लिए चुनाव की तारीख खोजनी पड़ी? चुनाव के शेड्यूल के अनाउंसमेंट का इंतजार करना पड़ा? अरे भाई, पहले भी कर सकते थे छापेमारी, पहले भी आप पूछताछ कर सकते थे। 10 साल से कुछ नहीं हुआ और इलेक्शन में आपने उनको बुलाना शुरू कर दिया फिर से। तो इससे यह साबित होता है कि सचमुच हमारे देश की जांच एजेंसियां, मैं ये कभी नहीं कहता कि उन जांच एजेंसियों में बैठे अफसर जो हैं वो अयोग्य हैं, अक्षम हैं, या उनकी ईमानदारी पर भी हम कोई शक नहीं कर रहे हैं, हो सकता है वो ईमानदार भी हों, लेकिन वो निश्चित रूप से दबाव में है, वो निश्चित रूप से सत्ताधारियों के दबाव को झेल नहीं पा रहे हैं, वो संविधान के मुताबिक काम नहीं कर पा रहे हैं, वो सिर्फ सत्ता के निर्देशों के तहत काम कर रहे हैं। और मुझे लगता है कि ऐसे में इस लोकतंत्र के सामने बड़ी चुनौतियां हैं। जब ब्यूरोक्रेसी, जब जांच एजेंसियां, जब सारी की सारी सम, सम, हमारी प्रशासनिक संस्थाएं अगर सत्ताधारियों के इंटरेस्ट के हिसाब से काम करना शुरू कर दें और राष्ट्र राज्य को भूल जाएं, उसके इंटरेस्ट को भूल जाएं, संविधान की बाध्यताओं को, संविधान की मान्यताओं को और मूल्यों को अगर दरकिनार कर दें, तो निश्चित रूप से इस देश के राजनीतिक भविष्य के बारे में, संवैधानिक जो, जो मूल्य हैं उनके बारे में हम बहुत आशाजनक तस्वीर नहीं खींच सकते। बहुत ही गहरी निराशा का यह विषय है। और दोस्तों, इसीलिए सवाल उठ रहा है कि क्या हमारी जाँच एजेंसियाँ पिछले कुछ वर्षों के दरमियान क्या भारतीय जनता पार्टी के लिए Panna Pramukh का काम कर रही हैं? Panna Pramukh बहुत प्रचलित हुआ था। भारतीय जनता पार्टी के नेता अक्सर बयान देते हैं, आरएसएस के नेता भी बयान देते हैं कि चुनाव जीतने के लिए वो जो मोबिलाइजेशन करते हैं, जो प्रचार करते हैं, कैंपेन करते हैं, उसमें पन्ना प्रमुखों की बड़ी भूमिका होती है, जिसमें मतदाताओं के नाम जो है दर्ज किए जाते हैं। तो ये एक नए तरह का Panna Pramukh जो Malikarjun Kharge ने अपने बयान में कहा, एक बड़े व्यंग्यात्मक ढंग से उन्होंने कहा, लेकिन कहीं ना कहीं गहरी निराशा, एक छटपटाहट, विक्षोभ उन शब्दों के पीछे छुपा हुआ था। दोस्तों, अनेक जगहों पर जो असहमत किस्म के लोग हैं, जो क्रिटिकल हैं, जो सत्ता की मौजूदा संरचना से और कामकाज से अपनी असहमति जाहिर करते रहते हैं, उन पे भी छापेमारी हुई है और कई लोगों को बुलाया भी गया है बार-बार। इस ये जो प्रक्रिया चल रही है पिछले कुछ दिनों से, अगर आप उसको एक, एक सरसरी निगाह से देखें तो आप पाएँगे कि इस देश में जो सत्ताधारी जो खेमा है उसके लोगों को छोड़कर कोई भी, कोई भी ऐसा नहीं है जो अपने को सुरक्षित कह सके। और जिन लोगों पर कई बार छापेमारी हुई, कई बार जिनको बुलाया गया, कई बार समन दिया गया, कई बार भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप लगाए, जब कभी वो सत्ताधारी दल के साथ जुड़ गए तो उनके सारे के सारे आरोप जो हैं रफा दफा हो गए, उनकी सारी फाइलें गुल हो गई, गुम हो गई और उनको बाइज्जत हर केस से उनको अलग कर दिया गया और कहा गया कि आप बिल्कुल अब बेदाग हैं। तो लॉन्ड्री मशीन बन गई भारतीय जनता पार्टी। अक्सर विपक्षी नेता कहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी इन दिनों एक विशाल लॉन्ड्री मशीन है जो हर तरह के दाग को धुल देती, धुल देती है। तो ये हमारे लोकतंत्र के लिए दोस्तों बहुत ही चिंताजनक बात है। और बिल्कुल आखिर में एक बात कहूँगा कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया आखिर वो क्या कर रहा है? हम कोर्ट की बात नहीं कर सकते, लेकिन इमीडिएट जो सबसे महत्वपूर्ण सरोकार चुनाव के दरमियान माना जाता है वो इलेक्शन कमीशन का माना जाता है, उसका एक गंभीर और महत्वपूर्ण दायित्व है। क्या इलेक्शंस के दरमियान इस तरह की छापेमारी सिर्फ विपक्षी नेताओं के यहां छत्तीसगढ़ में कुछ दिन पहले हुई थी? मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के जो राजनीतिक सलाहकार विनोद वर्मा सहित कई अन्य लोगों के यहां पर लगातार छापेमारी हुई, कई कई बार उनकी पूरी फैमिली को बुलाया गया, ED में कई कई घंटे बैठाया गया। तो ये क्या है? हर वो व्यक्ति जो विपक्ष में है, जो सत्ता से असहमत है, वो इस तरह की छापेमारी, इस तरह के मुकदमे, इस तरह की केस, इस तरह से चीजों को उलझा कर रखे जाने के लिए ऐसा लगता है कि सत्ताधारी दल, दल द्वारा, सरकार द्वारा, एजेंसियों द्वारा वो अभिशप्त कर दिया गया है।
सोचिए, क्या ये वाकई चिंताजनक बात है या नहीं? Election commission of India intervene क्यों नहीं कर पा रहा है? आखिर वो कह सकता है कि इलेक्शन के दरमियान ये काम नहीं होना चाहिए। आचार संहिता के हिसाब से भी एक बराबरी का एक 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 माहौल पैदा किया जाना चाहिए, और वो बराबरी का अगर माहौल नहीं होगा तो कोई विपक्षी दल कैसे चुनाव लड़ेगा? तो क्या चुनाव के दौरान विपक्ष को खत्म करने, उसको खामोश करने और सक्रिय न बने रहने के लिए अभी एकदम बाध्य किया जा रहा है ताकि वो चुनाव में चुनौती ही न बन सकें? तो आज इसी सवाल के साथ दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।